हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Sameera kitchen. आज हम बनाने वाले हैं आलू और अंडे की सब्ज़ी। चलो स्टार्ट करते हैं। ये हमने पाँच से छः अंडे ले लिए थे और ये छः से सात हमने आलू लिए थे। इन्हें हमने धो लिया और धोने के बाद किसी एक खुले बर्तन में हमें इसे उबालने के लिए डाल दिया है। बट उबालने से पहले हम इसके अंदर थोड़ा सा नमक डालेंगे, जिससे हमारे अंडे उबलते वक्त फूटे ना और अच्छी तरीके से उबल जाएँ। और इस तरफ़ जब तक हमारे अंडे उबल रहे हैं, जब तक हम ये, हमने ये दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे, उन्हें हमने काट लिया है और हमने यहाँ पे टमाटर लिया था और फिर यहाँ पे हमने दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है और यहाँ पे एक और आधा चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है और हमने ये हाफ़ टेबल स्पून लिया है गरम मसाला और हमने यहाँ पे एक चम्मच लिया है हल्दी पाउडर और फिर हमने यहाँ पे लिया है नमक और यहाँ पे हमने ज़ीरा पाउडर लिया है एक चम्मच और काली मिर्च पाउडर लिया है एक चम्मच और हमने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं, दो इलायची और थोड़ा सा जावित्री का फूल और ये हमने दालचीनी लिए हैं, दो छोटे छोटे टुकड़े और तीन लौंग। ये देखिए हमारा अंडा उबल चुका है अच्छी तरीके से। हमने सभी अंडे को अच्छी तरीके से उबाल के और निकाल लिया और हम अंडे को उबालने के बाद इसमें हम फॉक से इसके अंदर छोटे छोटे छेद करेंगे ताकि हमारे अंडे फ्राई होते वक्त अच्छी तरीके से अंदर से भी फ्राई हो जाएँ। और हमने ये आलू जब हमारे उबल गए तो हमने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में अच्छी तरीके से हमने इसे काट लिया है। उबलने के बाद ये देखिए हमारी कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पे। जब हमारी कढ़ाई गर्म हो जाएगी तब हम इसके अंदर अब तेल डालेंगे। और ये देखिए हमने ये तेल डाल दिया है। तेल डालने के बाद जब तेल गर्म हो जाए तो अब हम इसके अंदर अंडे डालेंगे। एक एक करके हम सारे अंडे को आराम आराम से डालेंगे। छेद करने से ये फ़ायदा है कि हमारे जो अंडे हैं उनके अंदर अंदर तक मसाला पहुंचेगा और अंदर तक ही अच्छी तरीके से फ्राई होंगे। ये देखिए हमें अंडे कितनी अच्छी तरीके से, अच्छी तरीके से इसके ऊपर ब्राउन ब्राउन सा कोटिंग आ गई ना, यानी कि हमारे अंडे बहुत अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। तो जब हमारे अंडे फ्राई हो गए हैं तो फिर हम इन्हें एक एक करके अच्छी तरीके से निकाल लेते हैं। आराम आराम से हम एक एक अंडे को अच्छी तरीके से निकाल लेंगे ध्यान से, ताकि नीचे अंडे गिरे ना। आराम से निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारे अंडे फ्राई हो चुके हैं और हमने निकाल भी लिया। और हमने ये जो आलू बॉईल करके रखे थे, अब हम इनको तेल में डालेंगे फ्राई होने के लिए। सारे आलू को हम डाल देंगे आराम से अंदर से और इसे अच्छी तरीके से चला के फ्राई कर लेंगे। आराम से हम इन आलू को भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे और जब ये फ्राई हो जाए तो हम इन आलूओं को भी आराम से निकाल लेंगे। ध्यान से हम निकालेंगे आलू ताकि हमारे आलू, ये देखिए हमारे आलू जो भुन चुके हैं अब अब हम इन आलूओं को आराम आराम से निकाल लेंगे। ये देखिए हमारे थोड़े से आलू बचे थे, हमने उन्हें भी आराम से सेफली और निकाल लिया है हमने। सारे आलू हमारे अच्छी तरीके से फ्राई भी हो चुके हैं और हमने निकाल भी लिया। अब हम इसके अंदर एक टेबल स्पून ज़ीरा डालेंगे गरम तेल के अंदर ही। ये देखिए हमारा ज़ीरा भी अच्छी तरीके से भुन गया है। अब हम इसके अंदर जो हमारे खड़े मसाले हमने निकाले थे, अब वो डाल देंगे।
और हमने खड़े मसाले डाल दिए हैं। अब अब हम इसके अंदर प्याज जो हमने काटे थे वो डाल देंगे। ये देखो, हमने अपने सारे प्याज डाल दिए हैं अब इसके अंदर। जब हमारे प्याज कढ़ाई में डल चुके हैं तो फिर अब हम इसको आराम आराम से चला के इसे भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। जब हमारे थोड़े से फ्राई हो जाए तब हम इसके अंदर तेज़ पत्ता डालेंगे और तेज़ पत्ते को भी हम अपनी प्याज के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और उसे भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। प्याज को हम देखिए हमारा प्याज भुन चुका है। अब अब हम इसके अंदर एक चम्मच अदरक का पेस्ट डालेंगे और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और लहसुन का पेस्ट और अदरक का पेस्ट डालने के बाद इसे भी अच्छी तरीके से प्याज में मिलाकर फ्राई करेंगे। ये देखिए, हमें बिल्कुल इसी तरीके से आराम आराम से और अच्छी तरीके से इसे भी फ्राई कर लेना है और इसे हल्के हल्के हाथों से चलाना है। ये देखिए, हमारा ये कितनी अच्छी तरीके से प्याज में मिल चुका है। जब हमारा ये भुन जाए अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज, तब हम इसके अंदर अपने सूखे मसाले डालेंगे। जो हमने अपने सूखे मसाले लिए थे, वो हम अपने सूखे मसाले सारे डाल देंगे इसके अंदर। जीरा का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और फिर हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर इसे दोबारा चलाएँगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरीके से चलाएँगे, आराम आराम से हम चलाएँगे इसे। ये देखिए हमारे मसाले अच्छी तरीके से मिल रहे हैं, हमें इसे ऐसे ही चलाना है आराम आराम से और अच्छी तरीके से तो पकड़ लेंगे। और देखिए हमें ऐसे ही चलाना है अपने मसाले को और हमें नीचे कढ़ाई में इसे लगने नहीं देना। देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है ना, इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे हम और इसे दोबारा चलाएँगे। ये देखिए थोड़ी देर बाद हमारा मसाला कितना अच्छा दिख रहा है, इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। पाँच मिनट के ढकने के बाद हमारे मसाले का कलर बहुत ही अच्छा आ चुका है। अब अब हम इसके अंदर टमाटर डालेंगे जो हमने काट रखे थे और फिर इसे भी हम अपने मसाले के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को हम अच्छी तरीके से मसाले के अंदर मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा मसाला जो है टमाटर के साथ अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी और डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसको दोबारा से चला लेंगे और अपने मसाले को अच्छे तरीके से भुनने देंगे। हम इसको आराम आराम से, आराम आराम से चलाएँगे।
देखिए और देखिए हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन रहा है।
और ये देखिए जब हमने ढक्कन को खोला तो हमारा मसाला कितनी अच्छी तरीके से इसमें बबल्स आ रहे हैं। हमारा मसाला कितनी अच्छी तरीके से भुन रहा है, यानी कि हमें इसे दोबारा से हल्के हाथों से चला लेना है। आराम आराम से हमें चलाना है और ध्यान रखिए कि मसाला नीचे कढ़ाई में चिपके ना। तो इसके अंदर कितना अच्छा कलर आ चुका था बिना कश्मीरी लाल मिर्च के। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया ना हमारे मसाले में। सारे आलू को हम भुने हुए आलू को इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद इसे भी दोबारा से पकड़ के अच्छी तरीके से हम इसे चलाएँगे और मसाले को आलू के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें आलू को मसाले के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। देखिए हमारा मसाला आलू के साथ कितनी अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। ये देखिए कितना अच्छी तरीके से मिक्स हो गया ना हमारा आलू मसाले में।
ये देखिए, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डाल दिया हमने और पानी हम इसके अंदर डालेंगे। आप चाहे तो पानी इसके अंदर थोड़ा सा ही डालें। आप अगर रोटी के साथ खाना चाहते हो तो हम इसको चावल के साथ खाएँगे, उसलिए हमने पानी थोड़ा ज़्यादा डाला है। आप चाहें तो कम ही डालें। पानी डालने के बाद आप अंडे डाल सकते हैं। के अंदर से जो हमारा तेज़ पत्ता था वो इसके अंदर से निकाल लेंगे। अगर आप चाहें तो तेज़ पत्ता रहने भी दे सकते हैं, बट मैं निकालूँगी। फिर जब हमारा जो अंडा फ्राई था वो हम फ्राई अंडा इसके अंदर डाल देंगे और डालने के बाद इसे दोबारा से अच्छी तरीके से चला देंगे। अच्छी तरीके से इसके अंदर अंडे को
छः सात मिनट के लिए ढक के रख देंगे। और देखिए छः सात मिनट हो चुके हैं। जब हमने इसे खोला तो इसके अंदर कितना अच्छा बॉईल आ रहा है। ये देखिए कितना अच्छा बॉईल आ रहा है ना हमारी सब्ज़ी में।
जब तक हमारी सब्ज़ी बन रही है, जब तक आप हमारे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें।
अब हम इसे दोबारा पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे रख देंगे ढककर। ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे खोल के देखते हैं। ये देखिए हमारी Aalu Ande ka salan तैयार है। ये देखिए बहुत ही लाजवाब है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट।